Everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ ट्वेल्थ क्लास हिस्ट्री का चैप्टर kings and Chronicles के important textual questions. Five question मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा कि मुगल इतिहास के कुछ जो डिफरेंट फीचर्स हैं उनके बारे में बताइए एग्जाम्पल्स के साथ, ठीक है। अब क्या था कि जो मुगल एम्परर होते थे, जो मुगल राजा थे, ठीक है, उस टाइम में उन्होंने क्या थे, उनके जो लेखक होते थे, जो उनके इतिहासकार होते थे, वो उनके कोर्ट के बारे में और उनके एम्पायर के बारे में लिखते थे, ठीक है। और वही जो उनकी लिखी गई बुक्स हैं, जो उनके द्वारा जो कुछ लिखा गया है, उसके थ्रू ही हमें पता चलता है कि मुग़ल पीरियड कैसा था, उसके एम्परर कैसे थे, राजा कैसे थे और वो अपनी सत्ता को कैसे चलाते थे, ठीक है। अब जो उस टाइम में जो भी लिखा जाता था वो हमेशा राजाओं के फेवर में होता था और इस तरह डिफाइन किया जाता था राजाओं के जो किंगडम होती थी कि जो उनके अंडर आने वाले हैं, जो उनके वंशज हैं, उनको पता चले कि हमारे जो पूर्वज थे या हमारे जो शासक थे वो कितने पावरफुल थे और वो उनकी सत्ता, उन्होंने अपनी सत्ता को, शासन को कैसे चलाया, ठीक है। अब जो उस टाइम के जो लेखक होते थे, जो मुग़ल इतिहास को लिखते थे, वो मैक्सिमम जो चीज़ों को फोकस करते थे, जो मैक्सिमम जिन चीज़ों के बारे में लिखते थे वो होती थी जो वहाँ का शासक होता था, जो रूलर होता था, उसके लाइफ से रिलेटेड जितनी भी घटनाएं होती थी, उनकी फैमिली के बारे में, उनके कोर्ट के बारे में, उनके जो अधिकारी होते थे उनके बारे में, उनकी लड़ाइयों के बारे में और उनकी शासन प्रणाली के बारे में लिखते थे, ठीक है, कि वो कैसे शासन करते थे। अब जो मुग़लों का इतिहास है वो मेनली पर्शियन लैंग्वेज में लिखा गया है, ठीक है, क्योंकि ये लैंग्वेज उस टाइम बड़ी ज़्यादा फ्लोरिश हो चुकी थी, बड़ी ज़्यादा फैल चुकी थी, ठीक है। और यही लैंग्वेज उस टाइम कोर्ट और लिखने की जो लिटरेसी, जो मतलब जो उस टाइम लिटरेरी जो वर्क होता था, जो लिखने का काम होता था, या जो शासनकाल में जो काम किया जाता था सारी लिखत पढ़त का, वो पर्शियन लैंग्वेज में ही किया जाता था। उस टाइम में इस लैंग्वेज के साथ साथ इंडियन जो लैंग्वेज थी, नॉर्थ इंडियन जो लैंग्वेज थी, वो भी उभर कर सामने आई थी। स्पेशली जैसे हिंदवी और उसकी जो रीजनल लैंग्वेजेस थी वो भी उस टाइम में काफ़ी ज़्यादा फ्लोरिश हुई, सा-, उभर कर सामने आई, ठीक है। अब जो मुगल्स थे उनका जो ओरिजिन था वो चगताई तुर्क थे, ठीक है। इसलिए जो तुर्किश थी, जो तुर्की थी, ठीक है, तुर्किश जो थी उनकी क्या थी, लैंग्वेज थी, मदर टंग थी उनकी, मतलब वो मात्र जो उनकी भाषा थी वो तुर्किश थी, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो तुर्की से बिलोंग करते थे, ठीक है।
अब जो मुग़ल इतिहास था, जो मुग़ल इतिहास था, अब जब भी वो अपने राजा के बारे में लिखते थे, ठीक है, वो राजा के बारे में कुछ भी लिखते थे, या उनके शासन प्रणाली के बारे में कुछ लिखते थे, उनके शासन के बारे में कुछ लिखते थे, तो वो क्या करते थे, वो हमेशा इमेजेस के थ्रू उसको डिस्क्राइब करते थे, ठीक है, मतलब पिक्चर्स के थ्रू उनको डिस्क्राइब किया जाता था। मतलब कि अगर किसी राजा की पावर के बारे में लिखा जाएगा तो पिक्चर में वो राजा को एज अ पावरफुल ड्रा कर देते थे, क्योंकि पिक्चर्स कभी-कभी उन चीज़ों को भी दिखा देती है जो चीज़ें हम लिखने में नहीं एग्जैक्टली एक्सप्लेन नहीं कर सकते, जिन चीज़ों को उनको हम इमेजेस के थ्रू बता देते हैं, ठीक है। तो इसलिए वो लोग इमेजेस को भी यूज़ करते थे, पिक्चर्स को भी ड्रा करते थे, चित्र बनाते थे, ठीक है। और जब कभी ज़रूरत पड़ती थी, मान लो किसी थीम को या किसी सीन को पिक्चर्स के थ्रू दर्शाया जाएगा, ऐसा अगर उनको ज़रूरत महसूस होती थी, तो जो लेखक होता था वो क्या करता था, जगह को खाली रख देता था और वहाँ पर क्या करता था, जो आर्टिस्ट होते थे, जो कलाकार होते थे, वो क्या करते थे, वो वहाँ पे पिक्चर्स को ड्रा करते थे और शब्दों के साथ साथ पिक्चर्स के थ्रू भी मुग़ल इतिहास को डिफाइन किया जाता था, ठीक है, क्योंकि पिक्चर्स की मदद से वो अच्छे से हर उस भाव को डिफाइन कर सकते थे, हर उस चीज़ को डिफाइन कर सकते थे जो वर्ड्स में वो एक्सप्लेन नहीं करते थे, शब्दों में जो चीज़ नहीं बयान कर सकते थे, ठीक है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि मुग़ल काल का जो इतिहास है वो उनके दरबारी लेखकों ने ही लिखा है और उन्होंने मैक्सिमम किस चीज़ पे फोकस किया है, जो उनकी शासकों के लाइफ इवेंट्स थे, जो उनका शासन काल था, उस टाइम में जो उनकी फैमिली होती थी, कोर्ट होता था, उनकी जो शासन प्रणाली होती थी, ये सब उन्होंने डिफाइन किया है, ठीक है।